किसान भाइयों, लहसुन की फसल में 25 और 30 दिनों के मध्य हमें पहला खाद और पहला स्प्रे करना होता है, तभी एक कहीं जाके एक अच्छा उत्पादन हम निकालने में सफल हो पाते हैं। अगर जो हम शुरू से ही किसान भाइयों हमारी फसल में कोई उर्वरक तत्व नहीं देंगे या पोषक तत्वों की पूर्ति नहीं करेंगे और बाद में दो महीने बाद या तीन महीने बाद हमारी फसल में खाद या कुछ भी आप दे दो तो एक अच्छा रिजल्ट हमें नहीं मिलता है। क्योंकि किसान भाइयों, लहसुन और प्याज कंद वाली फसल होती है और उसमें शुरू से ही हमें ध्यान देना होता है कि हमें पहला खाद कौन सा देना है, पहला स्प्रे कौन सा करना है। तो किसान भाइयों, सभी विषयों पर मैं आज चर्चा करने वाला हूँ। ये जैसे कि वीडियो में आप देख रहे हैं, ये मेरी 35 और 40 दिनों के मध्य की लहसुन की फसल हो चुकी है और रिजल्ट आपके सामने है कि मैंने इसके अंदर जो पोषक तत्व दिए हैं, जो स्प्रे किया है, फंगिसाइड, कीटनाशक और टॉनिक दिया है, वो सभी मैं आपके सामने रखूँगा, सभी बताऊँगा मैं। तो किसान भाई ये देख ही रहे हैं कि लहसुन की फसल कितनी हरी भरी है, बिल्कुल कोई भी रोग नहीं है। और इसकी जड़ें भी मैं आपको खोद कर बताता हूँ, इसकी जड़ें कितनी मजबूत और कितनी लंबी जड़ें हैं और बिल्कुल स्वस्थ लहसुन है, इसमें अभी कोई बीमारी नहीं है। तो किसान भाइयों, हम बात करते हैं कि हमें पहला स्प्रे कौन सा करना है और कौन सा पहला खाद देना है। किसान भाइयों, 20-25 दिन के बाद जब हमारी लहसुन की फसल में निंदाई गुड़ाई हो जाती है, उसके बाद में जब हम पहला खाद देने जाएं तो सबसे पहले हमें हमारी लहसुन में ये देखना है कि उसकी जड़ों में कोई बीमारी नहीं है, जड़ तो नहीं सड़ रही है या ऊपर से पत्ते तो नहीं सूख रही हैं। तो अगर जो मान लो हमारे फसल स्वस्थ हैं, हरी भरी है, कोई बीमारी नहीं है, तो हमें ज़्यादा कुछ खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। खाद में हमें सबसे पहले क्या लेना है किसान भाइयों, हमें डीएपी लेना है। अगर जो बारह बत्तीस सोलह इफ्को का अगर जो उपलब्ध हो सकता है तो या तो बारह बत्तीस सोलह ले सकते हैं, और अगर जो मान लो बारह बत्तीस सोलह नहीं मिलता है तो हमें तीस किलो डीएपी लेना है। उसके साथ में किसान भाइयों हमें पोटास मिलाना है। पोटास एमओपी पोटास जो म्यूरेट ऑफ पोटास के नाम से आता है, अगर जो आज के समय में वह उपलब्ध नहीं हो पा रहा है तो अगर जो उपलब्ध नहीं होता है तो आप उसकी जगह एसओपी भी ले सकते हैं, सल्फेट ऑफ पोटास। तो उसकी मात्रा हमें रखनी है 25 किलो, और अगर जो एमओपी पोटास मिलता है तो उसकी मात्रा हमें रखनी है 20 किलो। उसके बाद किसान भाइयों हमें लेना है इफ्को कंपनी का सागरिका। सागरिका हमें की मात्रा रखनी है हमें 10 किलो। 10 किलो का बैग आता है, अगर जो वो उपलब्ध हो पाता है तो ठीक है, अगर जो वो नहीं मिलता है तो आप बायोविटा भी ले सकते हो, क्योंकि ये दोनों जो खाद है इनके अंदर सभी पोषक तत्व मौजूद है, हमें अलग से पोषक तत्व देने की ज़रूरत नहीं है।
तो या तो इफ़को मिले तो आप इफ़को की जो सागरिका आती है वो सबसे बेस्ट होती है, आप उसको ले लीजिए दस किलो। उसके बाद में किसान भाइयों हमें पाँच किलो मैग्नीशियम सल्फेट लेना है। मैग्नीशियम सल्फेट जो होता है किसान भाइयों हमारी कंद वाली फसल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि उसमें क्लोरोफिल की जो मात्रा होती है पौधे में वो बढ़ाता है, उसके नई शाखाओं का विकास करता है, उसमें ग्रीननेस लाता है। पौधे में अधिक जैसे कि कंद वाली जो फसल होती है उसमें जो कंद का आकार बढ़ाने में एक अहम रोल उसका निभाता है। तो हमें मैग्नीशियम सल्फेट लेना है पाँच किलो और उसके बाद हमें किसान भाइयों छः किलो नाइन्टी प्रतिशत वाला डब्ल्यू डी जी सल्फर लेना है। किसी अच्छी कंपनी का हमें डब्ल्यू डी जी सल्फर लेना है जिसकी मात्रा हमें छः किलो रखनी है। और उसके बाद किसान भाइयों हमें कीड़े के लिए जो जड़ों में मान लो कि हमारी अभी तो कोई बीमारी नहीं है लेकिन आगे भी नहीं लगे, उसके लिए हमें पाँच किलो बायर कंपनी का जो रिजेंट के नाम से आता है जिसके अंदर तीन दशमलव पाँच प्रतिशत फिप्रोनिल होता है, तो हमें उसकी मात्रा रखनी है पाँच किलो। अगर जो वो नहीं मिलता है तो आप उसकी जगह कार्बोफ्यूरान भी ले सकते हैं। और अगर जो दोनों उपलब्ध नहीं होते हैं तो आप लिक्विड में जो हमारा क्लोरो आता है, क्लोरोपेरीफास पचास ईसी, आप उसको भी पाँच सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद में किसान भाइयों हमें अगर जो मान लो आपने सिंगल सुपर फास्फेट जब हमारे प्याज की लहसुन की बुआई के पहले नहीं डाला है तो आप 35 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से जो दानेदार एसएसपी जो आज आ रहा है वर्तमान में जो दानेदार सुपर आने लग चुका है तो उसकी मात्रा आपको 35 किलो रखना है और इन सभी खादों को एक साथ मिलाकर अपनी फसल में छिड़काव कर दे और छिड़काव करने के बाद में हमें पानी पिलाना है। पानी पिलाने के कम से कम आठ और दस दिन, आठ दिन के बाद में हम में पहला स्प्रे करना है। तो अब किसान भाइयों हमें स्प्रे में क्या-क्या हमें कीटनाशक लेना है अब हम इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले किसान भाइयों सिजेंटा कंपनी का अलीका लेना है। अलीका अगर जो आप नहीं ले सकते तो उसके साथ में पॉलीट्रिन भी ले सकते हो। और अगर जो मान लो आपकी फसल में अच्छी हरी भरी है, ज़्यादा रोग नहीं है, तो आप रोगार भी ले सकते हो। अगर जो आप अलीका लेते हैं तो अलीका की मात्रा हमें रखनी है तीस एम एल प्रति पंप और एक सौ अस्सी एम एल प्रति एकड़। और अगर जो पॉलीट्रिन आप लेते हैं तो पॉलीट्रिन की मात्रा रखनी है हमें चालीस एम एल प्रति पंप और दो सौ एम एल प्रति एकड़। और अगर जो रोगार लेते हो तो रोगार की मात्रा हमें 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से रखना है। उसके साथ में किसान भाइयों हमें एक फंगिसाइड लेना है। तो किसान भाइयों फंगिसाइड लेने से पहले हमें हमारी फसल में देखना है, अगर जो हमारी फसल में बिल्कुल हरी भरी है, पीलापन नहीं है, ऊपर से जो पत्ते के जो मुंह है वह नहीं सूख रहे हैं, तो आप हल्का फुल्का जैसे कि यूपीएल का सार्प, जिसके अंदर कार्बेंडाजिन प्लस मेनकोजेब पाया जाता है, जो कि दो फंगिसाइड का एक अच्छा कॉम्बिनेशन है, जो कम पैसे में एक अच्छा ट्रीटमेंट हो जाता है हमारी फसल के लिए, तो हमें या तो वो लेना है। और अगर जो मान लो किसान भाइयों हमारी फसल में पीलापन है, ऊपर से पत्ते सूख रहे हैं, तो उसकी जगह हमें एक दूसरा फंगिसाइड लेना है जो कि बायो स्टेट का रोको नाम से आता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है उसके अंदर और बहुत ही अच्छा फंगिसाइड है, जिसके अंदर थायोफेनाइट मिथाइल सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी फार्म में पाया जाता है। यह किसान भाइयों सभी तरह के फंगस को ख़त्म करता है। फसल में जो पीलापन है, जड़ सड़न और पत्ता गलन, जितनी भी तरह के फंगस हैं सभी फंगस को ख़त्म करता है। तो ये एक अच्छा फंगिसाइड है, आप इसको भी ले सकते हो। इसकी मात्रा किसान भाइयों हमें रखनी है 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। और अगर जो पंप से आप स्प्रे करते हैं तो पंप में मात्रा रखनी है हमें 40 एम एल प्रति पंप। तो किसान भाइयों उसके साथ में हमें अब एक टॉनिक लेना है। तो टॉनिक में आप सागरिका भी ले सकते हैं, और अगर जो सागरिका नहीं लेते हैं तो इसके बजाय आप एमपी के जो लिक्विड फॉर्म में अपने आता है स्प्रे के लिए, ये उन्नीस उन्नीस जो खाद आता है वो भी ले सकते हैं। उसकी मात्रा हमें एक किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखना है। और उसके साथ में किसान भाइयों हमें होमिक एसिड लेना है। होमिक एसिड हमें 90 प्रतिशत वाला कोई अच्छी कंपनी का होमिक एसिड लेना है। तो होमिक एसिड का काम होता है किसान भाइयों पौधों में जड़ों का विकास करना, नई जड़ों का विकास करना, जड़ों में एक ताकत प्रदान करना। जितनी ज़्यादा जड़ें लंबी होगी उतना ज़मीन से वो पोषक तत्व खींचेगी और अपने जो कंद वाली जो फसल होती है उसमें होमिक एसिड बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो हमें होमिक एसिड किसी अच्छी कंपनी का लेना है जिसकी मात्रा हमें रखनी है 50 ग्राम प्रति पंप और 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इन सभी को मिलाकर किसान भाइयों हमें स्प्रे करना है और स्प्रे करने के चार दिन बाद आप देखेंगे कि आपकी जो फसल है उसमें एक अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, एक अच्छी बढ़वार और जड़ों का विकास भी आपको देखने को मिलेगा। तो किसान भैया जो भी मैंने खाद बताया है, जो भी दवाई बताई है, मेरे खुद के अनुभव से बताई है। मैंने इन सभी दवाई और खादों का हमारी मेरी खुद की फसल में उपयोग किया है। उसके बाद आप सभी किसान भाइयों के सामने मैंने ये रखी हैं। तो किसान भाइयों आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय जवान जय किसान।